दोस्तों बात करें तो आज इस वीडियो के अंदर में एक ऐसी बात करने वालों जिसके चलते हैं आप लोग एक सच्चा ही पता चली कि जो बड़ी बड़ी स्मार्टफोन कम्ति हैं जो इंडिया में ऑपरेट करती वो करती कैसे हैं देखो बात किया है तो इन कम्तिनी से मेरे इंटरेट करने का मापा मिलूं काफी सारी अंदर की बात है पता चली और मेरे को लगता है कि कई बार आप लोग को भी ऐसी बाते पता होनी जाएं कि exactly में कम्तिनी यहापे किस तरीके से काम करती है तो सबसे पहले बात कर दो, इंडिया में बात की जा तो आपको दो टाइप की कम्तनीज है, एक इंडियन कम्तनीज और एक बाहर की कम्तनीज है, इंडियन कम्तनीज देखा है तो इंडिया में अभी जो अच्छे तरीके से काम कर रहे वो लावा है, उसके अलावा माइक्रो मै आपकेट यहां इहां पह ले रखआ हैं वो ले रखआ है आपती Chinese निए और एक Samsung बच्छी जो Korea की वहीं बात करें अगर मैं चैनीज कंद नी की तो किसी कंद नी की बात करां यह शाओमी के बात करें पर लोा तो वो भी USA से वेल बात हिया तो basically इंडिया में ये जो companies अपने phones बना कर बेचती है इन phones की जो specification decide होती जो exactly में जो R&D होती है वो सब बाहर से होती है मतलब कोई भी Chinese company proper इंडिया में अपना phone design करती ही नहीं है और चाइना में बैट के लोग ये decide करते की इंडियन audience को किस से आपका processor देना है कौन सा camera देना है 8 Megapixel को लिटरवाइट देना है कि 2 Megapixel का macro देना है ये चीज यहाँ पर decide होती है और ये literally बहुत बढ़ी चीज है और काफी साथ लोग को इस बाहर में पता नहीं होता कई बार जो लोग रहते है न वो यहाँ पर company का जो twitter handle होता है इंडिया वाला उस पर लिख देते उस पर बुरा ही कर देते है लेकिस सच्चाई की बात यह है कि इंडिया में जो लोग बैठते उनके पास वो power है नहीं कि वो decision यहाँ पर ले सके येस ये बहुत बड़ी चीज़े इसके साथ exactly mobile phone का software तक काफी सारे चीज़े इंडिया में नहीं बनती है ये काफी सारे चीज़े बाहर से बनके आती है और इसी चक्कर में काफी सारी दिक्काते आयाती है मतलब कि Chinese market बहुत जादा लगे इंडियन मार्केट अलगे इसलिए Android अपडेट की दिक्कत mobile phone को किते Android अपडेट मिलेंगे mobile phone में ads आएंगे की नहीं आएंगे ये सारे चीज़े यहाँ पर बाहर से decide होती है और कई बार एक जो communication गया पोजाता है इंडियन यूजर के बीच में और जो company का headquarter होता है वहाँ के बीच में उस current से mobile phone के अंदर कई बार आपको issues देखने को बलते है या फिर कोई ऐसी चीज़ देखने को बलती है जो हमें इतनी ज़्यादा पसंद नहीं आती बेसिकली आप ऐसा सान सकते है कि चाइना से instruction आएगा उसे इंडिया की company execute करेगी और उनके साब से company को चलाएगी ऐसी Samsung के साथ है Samsung के पास भी इंडिया में इतना ज़्यादा power नहीं है कि वो सारी चीज़ें हाँ पर करें जो majority R&D वाला process होता है वो Korea के अंदर होता है वहाँ से phone निकल कर आता है और उसके बाद वो phone यहाँ पर बेशने को मिलता है और देखा तो उसके impact यह पड़ता है कि हमने कम युकि कई बार feedback दिया कि bloatwares कम करो, camera की tuning सही करो कई बार यह बोला है कि आप छोटे और phones को निकालो लोग यहाँ पर demand करते है लेकिन उनका यह कहना है रहता है कि हमने अपकी बात को आगे पहुंचा दिया अब उनके ओपर depend करता है की चीज आएगी की नहीं आएगी इसके लाबा हम बोलते है कि camera में ऐसा होना चाहिए अच्छा है में sensor डालो OIS उसके अंदर implement करो लेकिन यह आगे के अंदर ही depend करते ही चीज़े क्योंकि पीछे से सारी चीज़े decide होती है कि इंडिया की लोग के लिए हाँ पर कौन सा phone suitable रहेगा और किस tap का phone यहाँ पर बनाना है क्योंकि अभी भी देखा है तो इंडिया में भली manufacturing शुरू हो गई लेकिन जो R&D वाला काम होता है कि इंडिया के लोग को किस tap का phone चाहिए वो काम अभी यहाँ पर नहीं हो रहा लेकिन इसके साथ ही देखा है तो आखिर इंडिया में कौन सा काम होता है देखो इंडिया में बात यह तो basically marketing होती है कि मानलो यार एक company ने एक phone बना दिया फिर वो इंडिया वाली unit को भेजी यार यह हमने phone बना इसको हम इंडिया में किस तरीके से present कर रहे है इसका नाम क्या रखे है किस तरीके से ले जा कि market में हिट हो जा और यहीं पर आप देख सकते है कि चाइना में कोई phone launch होता है रेटमी ब्रांटिंग के अंदर वो इंडिया में आ जाता है आपका Poco के अंदर मतलब आप समझ सकते कि ऐसी कि Xiaomi जो चाइना में बैठे उन्होंने एक phone बनाया फिर वो इंडियन टीम को बलाके पूछे कि ये phone हम किस ब्रांट के अंदर नकाले Xiaomi के अंदर, Redmi के अंदर या Poco के अंदर या फिर एक और phone BB के वालों ने बना दिया और वो पूछेंगे कि इसको Realme में उतारना है, OnePlus में उतारना है या फिर इसको हमें उपाओं के अंदर उतारना है Basically marketing, naming, exactly उसको यहाँ पर निकालना कैसे, present कैसे करना है ये काम इंडिया के अंदर decide होता है कर सिर्फ इतनी चीज़ नहीं है, इसके साथ कुछ और चीज़े भी इंडिया के अंदर की जाती है जो मैंने पता लगानी कोश्च की गई थी और वो होती है testing देखो, यहाँ पे हम कोई भी company का software उठा ले देखो, चाइना के अंदर Chinese ROM अलग चलती है इंडिया के हिसाब से ROMS का optimize किया था ग्लोबल वर्शन अलग होता है और उसकी इंडिया के अंदर testing होती है अग अपडेट से बहुत से जिलेबल करने है तो कि behind the scene देखा जाए तो जिन फोन का development इंडिया के बाहर हुआ है उनकी जो network testing भी होगी वो बाहर होगी और इंडिया में कर जियो ATL के साथ compatible करना है तो उस phone को software के साथ इंडिया में लाना पड़ेगा फिर यहां के network के साथ टेस्टिंग करनी पड़ेगी और उसी के बाद आपको update मिलेगा तो यह कैसी चीज़े की testing वगड़ा के अंदर यहां पर काम किया है लेकिन मेरे साथ टेस्टिंग और अच्छी होनी चाहिए ताकि लोगों को stable smooth experience मिले bugs देखने को ना मिले और कई बाद software update से hardware वाली जो दिक्कत आ रही है न वो आपको देखने को ना मिले यह एक बात रहेगी और यही एक काम यहां पर Samsung भी यहां पर करती है कि वो अपने phones के काफी सारी testing heavily India के अंदर करते है Indian conditions के हिसाब से कि हाग के network हर तरीके सा optimize हो भले ही वो कोई साभी phone global level पर ले जा रहे है लेकिन वो करते हैं यहां पर इसके साथी बात किया तो R&D का कौन सा काम होता है जैसे कि मैंने बता ओविसली 5G की testing वगरा होती है लेकिन OPPO जैसी कमदी ने अपनी R&D lab वगरा setup करी है और उसके अंदर वो claim करते कि 5G को वो लोग test करते जो कि काफी गची जीज़े लेकिन इसके साथी ये भी पता चला मेरे को कि R&D के अंदर India के अंदर camera वाले काम नहीं बगिया जाता है देखो चाइना के अंदर क्या किया जाता है इसके इन टोन बिलकुल अलगाएगी एक अलग सा beauty filter लगागा चाइनीज फोन के अंदर कई बार लगता कि color थोड़े से जाद ओवर-saturate हो रखे ये कुछ basic चीज़े रहती है जो Chinese version के अंदर रहती है इंडिया के लोगों के हिसाब के लिए अब वो लोग यहाँ पर testing बगर करते camera की और खास दोर पर camera hardware को थोड़ा optimize करते majorly Chinese company भी ऐसा करती है even Samsung भी ऐसा करती है क्या आप लोग का मालूम है कि Samsung का Bangalormic R&D Center है और उन्होंने Galaxy S23 lineup के लिए AI system को यहाँ पर develop किया था जो AI camera की capabilities आपको देखने को मिलती है वो इंडिया में develop करी गई थी जिससे S23 लिखा जो camera रहता हो काफी अच्छी performance यहाँ पर निकाल कर देता है यह एक बहुत बड़ी चीज़ है कि camera sensors की tuning वगरा का काम इंडिया के अंदर हुआ है लेकिन हाँ basic जो bits and parts होते हैं यह इंडिया के अंदर की जाते हैं पूरे phone के designing और R&D नहीं की जाती है लेकिन हाँ manufacturing वाला काम भी काफी तक इंडिया के अंदर shift हो रहा है चाइना से क्योंकि चाइना की जो global image वो अच्छी नहीं है और उपर से phone बनाना भी वहां महांगा पढ़ रहा है इसलिए इंडिया के अंदर manufacturing को shift के जा रहा है और even Apple भी आपर लगी पढ़ी हुए कि किस तरीके से हम इंडिया के अंदर जाद से जाद आइफों को बना है और आने वाले कुछ सालों में चीज और आगे बढ़ेगी लेकिन Apple को ये भी पता है कि ग्लोबल लेवल पर भी phone चलेगा इसलिए कुछ feature कुछ ऐसी चीज़ें भी रखती जो ग्लोबल लेवल पर और जादा लोग यहां पर use कर सके ये एक बात है Apple के साथ लेकिन primarily उसका India टार्गेट नहीं होता है इसलिए आप देख सकते हैं कि जब 5G इंडिया में आया था तो iPhone के अंदर इत्तावन उने चिला आया था 5G लेकिन वो इंडिया में काम करता ही नहीं था वो बाद वे चल के उसके अंदर अपडेट आया था यही सिंग कहानी Google Pixel के Google Pixel तो टोटली US Audio को दिहान में रखके बना जाता है क्योंकि यह बात मैंने पता लें कि इंडिया की टीम के पास सिर्फ मार्केटिंग वगरा कंट्रोल है Research and Development जो सारा काम हो रहा है वो USA से हो रहा है इंडिया में इसका जादा कोई रोल नहीं है थोड़ी बहुत टेस्टिंग वगरा हो जाती इंडिया में इससे जादा है यहाँ पर कोई चीज नहीं हो रहा है यानि की Google Pixel जो रहता है प्राइमरी जो टेवाइस से वह US मार्केट के लिए बना जा रहा है और शायद इसलिए अभी इंडिया में 5G वाला अपडेट आने में इतना जादा टाइम लग रहा है और ऐसी ही हाँ पर Samsung भी काम करती है लेकिन हाँ Samsung को पता है कि उससे अपना फोन ग्लोबल ही हाँ पर ले जाना है इसलिए वो ध्यान में रखते है कि हर मार्केट के साब से उसका फोन तयार हो क्योंकि Samsung दुनिया में सबसे ज़्यादा फोन बेशती है US मार्केट भी प्रेजन्स है, Korea में भी है, इंडिया में भी है और वो यह चाहिए कि अगर वो अपना flagship S23 Ultra बना रहे है तो हर जगे वो best possible फोन हो और इसलिए वो testing R&D में हाँ पर काम करता है तो हर जगे के साफसे साई फोन बनाते है इवन ये भी पता चलाता कि Samsung जैसी कंपनी हाँ पर inputs वगरा भी लेता और इंडिया के साफसे फोन भी design करते है लेकिन वो भी सारा का majorly हाँ पर बाहर ही किया जाता है लेकिन बात की जाए तो अभी भी हमें देखना है कि इंडिया वाले कौन सा फोन चलाएंगे ये चीज थोड़ी इसी बदलनी चाहिए और अकर कोई इंडियन स्टार्टप इंडियन कमतनी अगर लोगों की requirement को समझ के फोन बना है कि हाँ लोगों को क्या पसंद है क्या चाहिए अगर वो समझ के फोन बना है तो लाइक करो सब्सक्राइब करो अगर अभी तक नहीं किया तो थेंग आपको वीडियो देखने के लिए मैं हाँ समझ दो नेक्ट वन में गुडबाई